अगर आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हो, अगर आपको पढ़ाई अच्छी नहीं लगती है, मैथ्स, साइंस, arts या फिर engineering में हो और आपको engineering सब्जेक्ट्स पसंद नहीं है, पढ़ाई में बिल्कुल मन नहीं लग रहा है काफ़ी कोशिश करने के बावजूद भी, तो मैं यही आपको सजेस्ट करूँगा कि जो भी आप अच्छे हो, जिस काम में भी आप अच्छे हो वो करो। और मैं बिल्कुल आपको ये, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो मैं बिल्कुल कह सकता हूँ कि अगर आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हो तो ज़रूर आप arts में अच्छे होगे, cooking में अच्छे होगे, या फिर आप बहुत अच्छे एथलीट sports पर्सन होगे, या फिर आपके कोई ना कोई talent तो आपके पास ज़रूर होगा, वो आप भी जानते हो कि जिसको आप परसू कर सकते हो, तो आपको वो ही करना चाहिए। पहले तो पढ़ाई में आपको ध्यान देने का पूरा कोशिश करनी चाहिए। अगर आप पढ़ाई कर सकते हो और मतलब इतना तो करना चाहिए जिससे आप एग्ज़ाम निकाल लो, एक डिग्री हो जाए आपके पास, ताकि कोई भी मुश्किल वक्त में एटलीस्ट आपको कोई जॉब मिल सके। लेकिन अगर आपका दिल नहीं लगता, अगर आपको लगता है कि मैं नेचुरली गिफ्टेड किसी और चीज़ में हूँ और पढ़ाई मेरे लिए नहीं है, तो बिल्कुल आपको उस इंटरेस्ट को, उस हॉबी को परसू करना चाहिए। साथ साथ में जो भी पढ़ाई कर रहे हैं तो उस हॉबी को भी परसू करो, जॉब कर रहे हैं तो उस हॉबी को भी परसू करो। और बिल्कुल आपको ये अपने दिमाग में वो रखना चाहिए कि बिल्कुल मैं टाइम देख रहा हूँ, जैसे ही मैं मेरी इस हॉबी से कोई सर्विस या कोई बिजनेस डेवलप हो जाएगा, मैं अपनी इस जॉब को छोड़ दूंगा और फिर उस सर्विस या बिजनेस की तरफ पूरा फोकस दे दूंगा, या जो भी मुझे लाइफ में करना है उसकी तरफ मैं पूरा फोकस दे दूंगा। और फिर जब उससे इतना पैसा आने लगेगा जिससे मेरे को, मैं इस जॉब को छोड़ सकता हूँ या फिर इस पढ़ाई को छोड़ सकता हूँ, तो फिर आप बिल्कुल छोड़ देना, ठीक है। तो ये एक सही तरीका होगा ना, अगर आपको बहुत ज़्यादा रिस्क से बचना है तो। बाकी अगर आपको ये लगता है कि सब कुछ छोड़ के आपको किसी और चीज़ को, इंटरेस्ट को पकड़ लेना चाहिए और करना चाहिए, तो बिल्कुल आपको जैसा ठीक लगता है आप वैसा कर सकते हो। लेकिन बस इस वीडियो में एडवाइस यही है कि जो भी आप अच्छा कर सकते हो, जिस काम में आप टैलेंटेड हो, जो काम सही है और जिस काम को आप बहुत अच्छे से दूसरों से बहुत अच्छे से कर सकते हो, वो काम करो। Because क्योंकि अगर मैं बैंक जाता हूँ और आपको अगर चेक कैशियर में बैठना पसंद है और आप वो काम कर रहे हो तो मुझे अच्छी सर्विस मिलेगी। अगर मैं आ, कहीं मैच देख रहा हूँ और वो लोग खेल रहे हैं जो बहुत क्रिकेट खेलना चाहते हैं, जो फुटबॉल खेलना चाहते हैं, तो मेरी टीम जीतेगी ऑब्वियसली। अगर मैं रेस्टोरेंट जाता हूँ और वो आदमी खाना बना रहा है जिसको वो काम बहुत अच्छा लगता है, जो खाना बनाने के लिए ही पैदा हुआ है, जिसको दिन भर खाना बनाना बहुत पसंद है, तो मेरे को अच्छा खाना मिलेगा। और अगर मैं आ, कोई किसी मूवी को देखने जाता हूँ और एक ऐसा एक्टर acting कर रहा है, ऐसा एक्टर की मूवी लगी है जो उस काम को बिल्कुल शिद्दत के साथ करता है, उसको बहुत पसंद है वो काम, तो ऑब्वियसली मूवी बहुत अच्छी होगी। तो हर काम में मुझे अच्छा मिल रहा है, तो इसलिए मैं इस गाइडेंस को शेयर कर रहा हूँ ताकि जो जो काम अच्छा कर सकता है वो करे और फिर हम लोगों को एंटरटेनमेंट मिले, हम लोगों को बहुत अच्छी सर्विसेज मिले।